ओम श्री गणेशाय नमः। मित्रों, मैं राघव राम मिश्रा आप लोगों का अपने इस यूट्यूब चैनल आप और आपका भविष्य कार्यक्रम में एक बार पुनः स्वागत करता हूँ। आज हम बात करने वाले हैं मीन राशि के पुरुषों के वृद्धावस्था के बारे में। मीन राशि के पुरुषों का वृद्धावस्था कैसा जाता है, वृद्धावस्था में इनकी आर्थिक स्थिति कैसी होती है, इनका इनके संतान के साथ कैसे संबंध होते हैं, इनका पारिवारिक जीवन कैसा होता है, इनका इनकी धर्मपत्नी के साथ कैसे संबंध होते हैं और इनका स्वास्थ्य कैसा होता है, इस बारे में हम बात करने वाले हैं। अब मीन राशि का जो स्वामी होता है गुरु यानी बृहस्पति होता है, जो देवताओं में देव गुरु के स्थान से प्रसिद्ध है। इस तरह से मीन राशि के जो लोग होते हैं ये मध्यम कद के होते हैं, इनकी आंखें थोड़ी बड़ी होती हैं, मस्तक चौड़ा होता है और इनके बाल बड़े सुंदर होते हैं। क्योंकि ये दिखने में बड़े सुंदर होते हैं, रूपवान होते हैं। कभी-कभी तो इनका थोड़ा हाइट लंबा भी होता है, लेकिन ज़्यादातर ये मध्यम कद के होते हैं और बड़े होकर ये थोड़े मोटे भी हो जाते हैं। मीन राशि के लोग पढ़ने लिखने में बहुत तेज तर्रार होते हैं, इनकी कल्पना शक्ति बहुत तेज होती है, किसी बात को समझने में इनको अधिक समय नहीं लगता है। एक बार जो इन्होंने पढ़ लिया, समझ लिया, सुन लिया, उसको ये इनको तुरंत कंठस्थ हो जाता है। यही कारण है कि मीन राशि के लोगों का जो बचपना होता है, बचपन से ही ये तेज तर्रार होते हैं, पढ़ने लिखने में होशियार होते हैं और हमेशा ये अच्छे नंबर से पास होते हैं। इनकी जो पढ़ाई लिखाई है, इनकी पढ़ाई लिखाई देखकर इनके माता-पिता बहुत प्रसन्न होते हैं। आप देखोगे कि मीन राशि के लोगों के भाई भी होते हैं, बहन भी होती है। विशेषकर इनकी बड़ी बहन अवश्य होती है। ये परिवार में बिल्कुल एकांतवादी होते हैं। परिवार के लोग जब इनसे कोई सलाह मांगते हैं तभी ये अपनी सलाह देते हैं। ज़्यादातर ये पारिवारिक काम में अपना अधिक हस्तक्षेप नहीं रखते हैं। जैसे माता-पिता भाई-बहन कर रहे हैं, करने दो। इनका एक उद्देश्य होता है पढ़ाई करना, पढ़कर बहुत अच्छे नंबर से पास होना और आगे चलकर बहुत बड़े पद पर नौकरी करना। तो इस तरह से इनका जो बचपन का ये जो विचार होता है, ये इनका धीरे-धीरे इसी पर ये स्थिर रहते हैं।
इनके दोस्तों की संख्या वैसे तो थोड़ा अधिक होती ज़रूर है, लेकिन ये बहुत घनिष्ठ मित्र बहुत सोच समझ कर बनाते हैं। आप देखोगे कि मीन राशि के जो मित्र हैं वो भी पढ़ने लिखने में तेज तर्रार, बहुत होशियार होते हैं, उन्हीं के साथ ये मित्रता बनाते हैं। क्योंकि इनका बचपन से ही साफ सुथरा रहना, अच्छे कपड़े पहनना, अच्छे लोगों के बीच रहना एक स्वभाव होता है। इसी कारण से ऐसे लोग पढ़ने लिखने के अलावा काफ़ी ये सामाजिक कार्य में भी बड़े अच्छे अनुभव इनको हो जाता है। अब चूँकि मीन राशि के लोगों का जो परिवार होता है ये भी शिक्षित होता है, तो बहुत से ज्ञान तो इनको अपने पारिवारिक जीवन से ही बातचीत करना, सभ्यता, सामाजिकता घर से ही प्राप्त हो जाती है। इसके अलावा भी इनके नातेदार रिश्तेदार के यहाँ, अब ये मीन राशि के लोग अपने नातेदार रिश्तेदार के यहाँ भी अधिक समय तक नहीं रुकते हैं। कोई ज़रूरत पड़ी, हाँ विशेषकर ये मामा नाना के यहाँ ज़्यादा जाते हैं, लेकिन इसके अलावा भी मामा मौसी के यहाँ भी इनसे विशेष प्रेम रखते हैं। बचपन से ये मैंने आपको बताया कि एकांतवादी होते हैं। पढ़ाई लिखाई करना, मनन करना, किस विषय में अधिक अंक लाना है, ये मीन राशि वालों के लिए बाएं हाथ का खेल होता है। ये जो चीज़ एक बार पढ़ लेते हैं उसमें ये कभी भूलते नहीं, और जो भी विषय इनका कमज़ोर है ये इसमें बहुत अच्छी तरह मेहनत करते हैं। इस तरह से मीन राशि के लोग बचपन से ही लगभग सभी विषयों में अच्छे अंक प्राप्त करते हैं। मीन राशि के लोगों का जो जीवन होता है ये बहुत अधिक संघर्ष नहीं होता है, और साथ ही साथ इनके अंदर अपनी पढ़ाई का थोड़ा अहंकार भी होता है। आप मीन राशि के लोगों से कोई चीज़, कोई प्रश्न का उत्तर जानना चाहते हो तो ऐसा नहीं कि अन्य राशियों की तरह इनसे प्रश्न पूछा और ये उत्तर बता दिए। ये बहुत गंभीर होते हैं, सोच समझकर उत्तर देते हैं, लेकिन तुरंत उत्तर ये नहीं देते हैं। पढ़ लिख कर जब ये नौकरी के लिए, नौकरी के क्षेत्र में प्रवेश करते हैं तो ये शुरू से ही अच्छी नौकरी प्राप्त करते हैं। मनपसंद नौकरी इनकी एक विशेषता होती है। ये बड़ी-बड़ी परीक्षा पास करते हैं और बड़े-बड़े उच्च अधिकारी का पद प्राप्त करते हैं। ये अपनी नौकरी के साथ-साथ अपने जीवन में और अधिक ज्ञान प्राप्त हो और अधिक शिक्षा प्राप्त हो, इसका विशेष ध्यान रखते हैं। इसलिए ये कुछ ना कुछ अध्ययन करते रहते हैं।
कुछ न कुछ ये मनन करते रहते हैं, कल्पनाएँ करते रहते हैं। और यही कारण है कि मीन राशि के लोग बहुत अच्छे लेखक, साहित्यिक लेखक, सामाजिक काम में अग्रणी, राजनीति के क्षेत्र में भी बड़े उच्च पद तक जाते हैं। समाज में कोई भी काम है, इसमें ये बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। क्योंकि मीन राशि के लोग बिल्कुल निडर होते हैं, लेकिन ये भी देखा गया है कि ये झगड़े झंझट से दूर रहते हैं। जब तक इनको किसी ने परेशान नहीं किया, अगर किसी ने परेशान किया तो वो समझ लीजिए आप कि आ बैल मुझे मार जैसी कहानी हो जाती है। फिर मीन राशि के लोग उसको हर तरह से नुकसान पहुंचाने का प्रयास करते हैं और सफल भी होते हैं। वैसे तो ये बड़े संयमी होते हैं और किसी से भी ये लड़ाई झगड़े से पहले ज़रूर सोच विचार करते हैं। ज़्यादातर अपने शत्रुओं को ये माफ़ कर देते हैं, लेकिन कोई बार बार परेशान करे तो ये फिर उसे छोड़ते भी नहीं है। आप देखोगे कि मीन राशि के लोग जब एक बार अच्छी नौकरी प्राप्त कर लेते हैं, तब ये वैवाहिक जीवन के बारे में विचार करते हैं। मीन राशि के लोगों की शादी 24 साल से लेकर 30 वर्ष के दरमियान हो जाती है। शादी में ये कोई जल्दबाजी नहीं करते हैं। वैसे ये है कि इनके परिवार का इनके ऊपर बड़ा दबाव रहता है, जल्दी से जल्दी शादी करने की इनके ऊपर प्रेशर रहता है, लेकिन ये जब अच्छी नौकरी प्राप्त कर लेते हैं, अपने काम से ये संतुष्ट हो जाते हैं, तब ये शादी करते हैं। इनकी पत्नी बड़ी सुंदर होती है, बड़ी शिक्षित होती है और बड़े अच्छे घराने से संबंधित होती है। इस कारण से ये अपनी धर्मपत्नी का भी बड़ा सम्मान करते हैं और इनकी धर्मपत्नी भी इनको बहुत प्रेम करती है। आप देखोगे कि मीन राशि के लोगों की शादी के दूसरे से तीसरे वर्ष के अंदर इनको संतान हो जाती है। अब चूँकि इनके संतान के घर में कर्क राशि बैठती है, जिसका स्वामी चंद्रमा होता है, तो ज़्यादातर इनकी पहली संतान कन्या होती है, इसके बाद इनको पुत्र होता है। <clears throat> मीन राशि को दो से तीन बच्चे होते हैं। इनके बच्चे बड़े सुंदर होते हैं, लेकिन ये भी देखा गया है कि जितना होशियार पढ़ने लिखने में मीन राशि के लोग होते हैं, इतने इनके बच्चे उतने तेज तर्रार नहीं होते हैं, फिर भी बहुत परिश्रमी होते हैं और वो भी अच्छी शिक्षा दीक्षा प्राप्त करते हैं। ये अपने बच्चों को कभी-कभी पढ़ाई लिखाई के लिए दूर दराज देश विदेश भी पढ़ते भेज देते हैं। अपने बच्चों के पढ़ाई में ये किसी तरह का समझौता नहीं करते हैं। बच्चों को अच्छे नंबर लाना है तो लाना है, इसके लिए कोई भी ट्यूशन कोचिंग सब ये व्यवस्था देते हैं, लेकिन बच्चों के अच्छे नंबर लाने के लिए ये स्वतः भी प्रयास करते रहते हैं।
वैसे तो इनकी धर्मपत्नी अपने बच्चों से विशेष स्नेह करती है, बच्चों का बहुत लाल दुलार रखती है। कभी-कभी वो इनके बच्चे लाल दुलार में थोड़ा बहकने भी लगते हैं, लेकिन फिर भी इनकी जो देख रेख में रहता है तो अपने बच्चों के पढ़ाई लिखाई में इनका शासन ही ऐसा होता है जिससे इनके बच्चे अच्छी शिक्षा दीक्षा प्राप्त कर लेते हैं। इनके बच्चे भी बहुत जल्द ही अच्छी नौकरी प्राप्त करते हैं। विशेषकर इनकी लड़की जो होती है वो जहाँ भी नौकरी प्राप्त करती है, अच्छी नौकरी और टिकाऊ नौकरी, क्योंकि वो बार-बार नौकरी बहुत कम ही बदलती है। वैसे ये देखा गया कि इनका लड़का एक जगह से दो जगह या तीन जगह नौकरी ज़रूर चेंज करते हैं। लेकिन यह है कि मीन राशि के जो लोग होते हैं, एक प्रकार से इनको शासन करने की कला बहुत अच्छी आती है। ये किसी से कैसे काम कराना चाहिए, कोई भी काम को ये बहुत नी-, नीति के साथ बनाकर अच्छी तरह से उसकी सबको समझाकर फिर काम में ये शुरुआत कराते हैं। काम की देख रेख भी ये करते हैं। ये बिल्कुल नी आलसी होते हैं। वैसे ये है कि ये खाने पीने के शौकीन होते हैं और अच्छे कपड़े पहनना, अच्छे वाहन से चलना भी इनकी एक विशेषता होती है। ऐसे लोग खुद वाहन चलाना पसंद करते हैं। जब मीन राशि के लोग 35 वर्ष के आसपास हो जाते हैं तब ये अपना घर मकान निश्चित बना लेते हैं। घर भी ये बनाएंगे तो बड़ा घर बनाते हैं। इनको छोटा घर या जल्दबाजी या हड़बड़ी में कोई ज़मीन प्रॉपर्टी ये कभी नहीं लेते हैं। अच्छी जगह पर, साफ़ सुथरी जगह पर, शांतमय एरिया में ये घर लेना पसंद करते हैं और अपने घर में ये अच्छी तरह के साज सज्जा भी रखते हैं। आप देखोगे कि मीन राशि के लोगों के घर में हर वो आधुनिक सुख सुविधा उपलब्ध रहती है जो कि एक अच्छे खासे घर के लोगों के यहाँ होती है। क्योंकि मीन राशि के लोग कभी फिजूल खर्ची नहीं होते हैं, लेकिन यह है कि दान धर्म में ये बहुत अग्रणी होते हैं। ये खुलकर दान धर्म करते हैं। कभी दान धर्म के चक्कर में इनका नुकसान भी होता है, लेकिन कभी ये इनको उसका पश्चाताप नहीं होता है। हमेशा दान धर्म करना, पूजा पाठ करना, नैतिक पूजा करना, धार्मिक पूजा करना, इसके अलावा ये अपने अन्य मित्रों से भी पूजा पाठ करना, तीर्थ यात्रा जाएंगे तो मित्रों को भी साथ में ले जाना, ये इनकी एक विशेषता होती है। क्योंकि <coughs> सॉरी, इनकी पत्नी भी वैसे तो धार्मिक होती है, पूजा पाठ करने में इनसे पीछे नहीं रहती है, लेकिन यह है कि मीन राशि के जो लोग हैं ये पूजा पाठ करते समय, मंत्र श्लोक पढ़ते समय बहुत तेज ज्ञान होता है इनका और ये बड़ी जल्दी कोई भी मंत्र कंठस्थ कर लेते हैं। इसी कारण से ये बड़े-बड़े धार्मिक स्थलों पर मठाधीश होते हैं, बड़े-बड़े धार्मिक मंदिरों में बड़े बड़े पदों पर शोभा पाते हैं। किसी भी धार्मिक संस्था से ये अवश्य जुड़े रहते हैं। ये विशेषकर गौशाला इत्यादि में भी दान दान धर्म करते हैं। गाँव गायों की सेवा करना इनकी विशेषता होती है और विद्वानों का सम्मान करना, ब्राह्मणों का आदर सम्मान करना इनकी एक विशेषता होती है। वैसे तो ये अहंकारी होते हैं ज्ञान के मामले में, लेकिन ये सत्य का ज्ञान रखते हैं और जिस विषय पर ये चर्चा करते हैं उस विषय पर ये बहुत गूढ़ ज्ञान रखते हैं और उसमें भी ये अपने को कमी महसूस करते हैं। इसलिए चर्चा के द्वारा ये अन्य अपने ज्ञान को और अधिक विकसित करते हैं। आप देखोगे कि मीन राशि के लोग जहाँ एक प्रकार तरफ अपनी नौकरी चाकरी में पूरी ईमानदारी मेहनत से काम करते हैं, वहीं ये देश के प्रति भी इनका पूर्ण लगाव होता है। देश के प्रति बहुत प्यार करते हैं। देश के लिए ये क्या कुछ कर सकते हैं, हमेशा इसका चिंतन मनन करते हैं और साथ ही साथ ये सामाजिक काम में भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं। कोई भी सामाजिक काम है, कैसे ढंग से हो, पूरी तरह हो, आप देखोगे किसी भी काम में जब ये एक बार उसमें हाथ डालते हैं तो वो जब तक काम पूर्ण नहीं हो जाता है, ये उस कार्य को पूरी तरह से करते हैं। इनकी देख रेख में पूरा काम जब कंप्लीट हो जाता है, कभी ये कोई भी काम अपना आधे अधूरे में छोड़ते नहीं हैं। अब आप देखोगे कि मीन राशि के जब बच्चे बड़े हो जाते हैं, इनके बच्चों की शादी भी समय से यानी 24 वर्ष से लेके 29 वर्ष के बीच हो जाती है। इनकी बच्ची लड़की की भी शादी समय से हो जाती है। ज़्यादातर ये भी देखा गया है कि कभी-कभी इनकी बच्चे लड़की या लड़का कोई एक आध लव मैरिज भी करते हैं। वैसे तो ये लव मैरिज के विरोधी होते हैं, परंतु अपने बच्चों के प्रेम के कारण ये समझौता कर लेते हैं। इनके बारे में ये भी देखा गया है कि कभी-कभी इनकी धर्मपत्नी इनके प्रति थोड़ा शंकालु स्वभाव के कारण कभी-कभी वैचारिक मतभेद भी उत्पन्न हो जाते हैं, कभी-कभी इसी कारण से तनाव भी हो जाता है। लेकिन यह है कि मीन राशि के लोग अपनी धर्मपत्नी को सम्मान भी करते हैं और उसे प्रेम भी करते हैं। वैसे तो मीन राशि की लोगों की जो धर्मपत्नी होती है वो अपने पूरे परिवार का संचालन अच्छे ढंग से करती हैं, लेकिन ये है कि ये कभी अपनी पत्नी का प्रशंसा करने से पहले ये दस बार सोचते हैं, जबकि इनकी पत्नी इनके लिए हमेशा प्रशंसा करती है, हमेशा इनके लिए अच्छे संबोधन का शब्दों का प्रयोग करती है।
इस प्रकार से जब मीन राशि के लोग 45 से 50 वर्ष के हो जाते हैं, तब तक इनके पास बहुत अच्छा मकान हो जाता है। कभी-कभी तो ये भी देखा गया है कि मीन राशि वालों के दो मकान होते हैं और ये अपना एक मकान अपने बच्चों के लिए सुरक्षित रखते हैं, जबकि ये आगे चलकर अपने वृद्धावस्था में ये कुछ इस तरह प्रोग्राम बनाते हैं कि ये और इनकी धर्मपत्नी अकेले रहें। वैसे ऐसा होता नहीं है, इनके बच्चे इनके साथ रहते हैं और इनका पूरा ध्यान रखते हैं। ये अपनी पत्नी के अपेक्षा अपनी बहू का विशेष ध्यान रखते हैं, उसके सेवा भाव में उसके कोई कमी ना हो। तो इस तरह से इनकी बहू भी, इनके बच्चे भी और इनकी धर्मपत्नी भी इनका विशेष ध्यान रखती है। अगर ये गुस्से में कोई बात बोल भी देते हैं तो इनके बच्चे बिल्कुल उसको अनसुना कर देते हैं, उस पर ध्यान नहीं देते हैं। लेकिन यह है कि उनके सेवा भाव में कोई कमी नहीं होती है। इनके दोनों बच्चे, तीनों बच्चे मातृ पितृभक्त होते हैं। यह है कि इनका कोई ना कोई संतान इनसे बहुत दूर नौकरी करने या व्यापार करने दूर चला जाता है। मीन राशि के लोग अपने जीवन में जब 50 वर्ष के ऊपर आ जाते हैं, तब ये अच्छे अच्छे पदों पर बहुत उच्च अधिकारी बनते हैं। ये अपने बलबूते पर देश के लिए, उस कंपनी के लिए, उस पद पर बैठकर अच्छे अच्छे कार्य करते हैं, जिससे कि वो कंपनी बहुत आगे जाती है या वो जिस विभाग में रहते हैं वो विभाग का बड़ा तेज़ी से उत्थान होता है। इस तरह से मीन राशि के लोगों का समय समय पर पदोन्नति हो भी होती रहती है। यह है कि ये थोड़े गुस्सैल स्वभाव के ज़रूर होते हैं, कभी-कभी ये अपने अधिकारियों से भी नाराज़ हो जाते हैं, लेकिन यह बात सत्य है कि ये सत्य के पुजारी होते हैं और अपने सत्य के लिए ही ये गुस्सा करते हैं। अंत में इनका अधिकारी भी इनके सामने नतमस्तक होता है, इनकी बातों का सम्मान करता है और इस तरह से मीन राशि के लोग जब रिटायरमेंट होते हैं तब भी इनको काम करने का ऑफ़र मिलता ही रहता है। हाँ, यह है कि मीन राशि के लोग रिटायर होने के बाद फिर दूसरी जगह छोटी मोटी नौकरी करना या इस तरह से किसी का गुलामी करना इनको बिल्कुल पसंद नहीं होता है। ये सामाजिक काम से जुड़ जाते हैं, कुछ लोग राजनीति में चले जाते हैं या ये अपना कोई स्वतंत्र व्यापार करना पसंद करते हैं। इस तरह से मीन राशि के लोगों के जीवन में अब आप देखोगे कि इनके वृद्धावस्था में चूँकि इनका जो रोग शत्रु कर्ज स्थान है, यहाँ पर सिंह राशि बैठती है, इसलिए ये थोड़ा जिद्दी स्वभाव के कारण इनको वृद्धावस्था में थोड़ा सिर दर्द की समस्या ज़रूर आती है, हाथों पैरों में थोड़ी जलन की समस्या आती है, लेकिन इसके अलावा इनको कोई भारी या ऐसी भयानक बीमारी नहीं होती है जिससे कि इनका बुढ़ापा किसी तरह दुखदाई हो। ये अपने वृद्धावस्था में भी स्वस्थ रहते हैं, मस्त रहते हैं। यह है कि इनका शरीर ज़रूर मोटा हो जाता है और कमर के ऊपर का हिस्सा थोड़ा अधिक फैट हो जाता है। फिर भी ये लोग कभी कभार व्यायाम भी करते हैं, लेकिन मॉर्निंग वॉक इत्यादि इनका शौक़ बन जाता है, जिससे ये अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखते हैं और मित्रों के साथ अच्छी खासी इनकी हंसी मजाक भी चलती रहती है। तो इस तरह से जब ये रिटायर हो जाते हैं तो ये बहुत मृदुल स्वभाव के हो जाते हैं। लोगों से मिलना जुलना, लोगों का हालचाल सुनना और लोगों की सहायता करना और विशेषकर ये अपने वृद्धावस्था के बाद धार्मिक तीर्थ यात्रा करना और वो भी दुर्लभ तीर्थ यात्रा पर जाना इनका एक शौक़ बन जाता है और ये अपने धर्मपत्नी के साथ, बच्चों के साथ तीर्थ यात्रा पर जाते हैं और तीर्थ यात्रा का खूब आनंद भी लेते हैं और वहाँ पर दान धर्म भी खूब करते हैं। तो मित्रों, आज मैंने आप लोगों को मीन राशि के पुरुषों के वृद्धावस्था के बारे में जो बताया है, मुझे आशा है कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आता है और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करना मत भूलिए। नमस्कार।